Welcome to Learningtube channel. Class one में हम लोग Percentage का बेसिक चीज़ देख ले चुके थे। आज हम लोग क्लास टू में Percentage को आगे कंटिन्यू करने वाले हैं और जो ये क्लास होगा उसमें हम सबसे पहले उस सवाल का बेसिक और शॉर्ट अप्रोच बताया जाएगा। उसके बाद कुछ क्वेश्चन, एक या दो क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए दिया जाएगा, उस क्वेश्चन को प्रैक्टिस कर लेना है और आंसर बगल में ही होगा, वहीं पे आंसर मिला लेना, जिससे क्या होगा कि एक कॉन्फिडेंस मिल जाएगा आपको, यानी जो चीज़ भी जो चीज़ भी सीखिएगा उस उस चीज़ में कॉन्फिडेंस मिल जाएगा। इसीलिए जो भी प्रैक्टिस क्वेश्चन मिलेगा उसको प्रैक्टिस ज़रूर कर लेना है। जैसे आज इसमें पहला क्वेश्चन, जो विनीत का जनवरी और फरवरी के आय का अनुपात जो है वो ग्यारह बट्टा दो अनुपात पंद्रह बट्टा चार दिया गया है। इसका मतलब जनवरी में उसका आय अगर ग्यारह बट्टा दो है तो फरवरी में उसका आय किस किस अनुपात में दिया गया है, पंद्रह बट्टा चार दिया गया है। तो सबसे पहले हम इस क्या करेंगे, इस अनुपात को फ्रैक्शन से हटा देते हैं। ठीक है, अगर हम फ्रैक्शन से हटाएंगे इसको तो ये दो से दो बार में लगेगा और ये दो इधर मल्टीप्लाई होगा, यानी बाईस अनुपात पंद्रह, यानी उसके जो जनवरी और फरवरी के आय का अनुपात आएगा वो क्या आ जाएगा, बाईस अनुपात पंद्रह आ जाएगा। ठीक है, इससे पहले भी हम वीडियो में बत, एक पिछला वाले वीडियो में बताए थे कि जब भी Percentage निकालना हो तो हम, हम क्या करेंगे, अनुपातिक वैल्यू में ही निकालेंगे। अनुपातिक वैल्यू में क्या होगा कि बहुत ही जल्दी या शॉर्टकट से शॉर्टकट से उसका हम Percentage निकाल सकते हैं। तो इसमें क्या बोला जाएगा कि जनवरी का जो आय है फरवरी के आय से कितना प्रतिशत अधिक है। देखिए इसमें तीन तरह का सवाल बन सकता है। पहला सवाल जो दिया गया है क्या है कि जनवरी का आय फरवरी की आय से कितना प्रतिशत अधिक है। तो पहला सवाल है जनवरी की या फरवरी की आय से कितना प्रतिशत अधिक है। तो Percentage कम या ज़्यादा निकालने के लिए, प्रतिशत कम या ज़्यादा निकालने के लिए सबसे हम पहले क्या करेंगे, जो अंतर आएगा उसको हम लोग ऊपर लिख लेंगे और जिससे तुलना करेंगे उसको हम लोग नीचे लिखेंगे गुना सौ। ठीक है, इस पे तीन टाइप का सवाल बनेगा, तीनों टाइप को हम अच्छे से समझ लेंगे तो हमें Percentage में कहीं भी दिक्कत नहीं होगा। जिससे इसमें बोला जा रहा है कि जनवरी की आय बाईस है और फरवरी की आय पंद्रह, यानी बाईस पंद्रह से कितना अधिक है, तो कितना अधिक है यानी अधिक प्रतिशत निकालना है, तो कितना अधिक है, सात अधिक है। यानी ये जनवरी की आय बाईस जो है वो पंद्रह से सात अधिक है। कितना से, किसके तुलना में सात अधिक है, पंद्रह के तुलना में सात अधिक है, यानी पंद्रह से न सात अधिक है तो पंद्रह को नीचे लिखेंगे गुना सौ, यानी पाँच से ये तीन बार में, पाँच से ये बीस बार में, यानी ये कितना जाएगा एक सौ चालीस बट्टा तीन, यानी तीन चौका बारह, छियालीस पूर्णांक दो बट्टा तीन प्रतिशत अधिक है। यानी इस सवाल का जो आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ठीक है, पहला सवाल इस इस पे ये बन बन गया। दूसरा सवाल इसमें ये बन सकता था कि फरवरी का आय जनवरी से कितना कम है, यानी फरवरी का जो आय है वो जनवरी से कितना कम है।
ये भी सवाल बन सकता था। तो अगर हमें कम प्रतिशत निकालना है, यानी कितना कम प्रतिशत है, तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, अंतर को लिखेंगे, यानी कितना कम हो रहा है, सात कम हो रहा है। ठीक है, जनवरी की आय फरवरी की आय जो है पंद्रह, वो जनवरी की आय बाईस से कितना कम हो रहा है, सात कम हो रहा है। किससे सात कम हो रहा है, बाईस से सात कम हो रहा है, तो बाईस को नीचे लिखेंगे। जैसे यहाँ पे सात ज़्यादा हो रहा था, किससे ज़्यादा हो रहा था, पंद्रह से, तो पंद्रह को नीचे लिखें। यहाँ पे कम कम का प्रतिशत निकालें तो सात कम हो रहा है, किससे कम हो रहा है, सात, बाईस से, तो बाईस को नीचे लिखेंगे गुना सौ, यानी दो से ग्यारह बार में, दो से ये पचास बार में, यानी साढ़े तीन सौ बट्टा ग्यारह, यानी ग्यारह तिया तैंतीस और एक इकतीस पूर्णांक नौ बट्टा ग्यारह प्रतिशत कम हो रहा है। अगर कम प्रतिशत पूछता तो ये आंसर आ जाता। अब इसमें एक सवाल और बन सकता है, इसमें एक सवाल और बन सकता है, वो क्या, ये बोल सकता है कि फरवरी की आय, फरवरी की आय जनवरी का कितना प्रतिशत है, जनवरी का कितना प्रतिशत है। यहाँ पे ज़्यादा या कम नहीं बोला जा रहा है, यहाँ पे सिर्फ इतना बोला जा रहा है कि फरवरी का आय जनवरी का कितना प्रतिशत है। अगर ज़्यादा या कम बोला जाता तब हम अंतर को लेते हैं, लेकिन यहाँ पे ज़्यादा या कम नहीं बोला जा रहा है, तो हम क्या करेंगे, फरवरी का आय निकालना है, तो फरवरी का आय कितना है, पंद्रह, जनवरी का यानी कि किससे तुलना कर रहा है, जनवरी से तुलना कर रहा है, तो जनवरी को हम लोग नीचे लिखेंगे, यानी फरवरी का आय पंद्रह हो रहा है, किसके तुलना में, फरवरी की तुलना बाईस में गुना सौ, यानी यहाँ से हम लोग जन फरवरी का जनवरी की तुलना में निकाल सकते हैं, यानी दो से ग्यारह बार में, दो से पचास बार में, यानी कितना हो जाएगा साढ़े सात सौ बट्टा ग्यारह, यानी जो आएगा आंसर हम लोग निकाल सकते हैं। तो इसमें तीन टाइप के सवाल बन सकते हैं, ये तीनों टाइप के सवाल को हम लोग देख चुके हैं। एक और बन सकता था कि फरवरी जनवरी का आय फरवरी का कितना प्रतिशत है, जनवरी का आय फरवरी का कितना प्रतिशत है, ये भी सवाल बन सकता था। तब हम जनवरी को ऊपर लिखते हैं, फरवरी की तुलना बोला जाता है तो फरवरी को नीचे गुना सौ। ठीक है, तो ये चारों टाइप्स को हम लोग अच्छे से ध्यान में रखेंगे, इसका यूज हर जगह होगा। अब जैसे नेक्स्ट सवाल देखते हैं, इसमें सुनील का जनवरी और फरवरी का आय का अनुपात ये पंद्रह बट्टा दो हो जाएगा, अनुपात चौबीस बट्टा पाँच हो जाएगा। अगर हम क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो पंद्रह पंचे पचहत्तर अनुपात चौबीस नौ अड़तालीस, यानी जनवरी फरवरी के जो आय का अनुपात आया, जनवरी और फरवरी के जो आय का अनुपात आया वो पचहत्तर अनुपात अड़तालीस आ गया। तो इसमें क्या चीज़ पूछा जा रहा है, जनवरी का आय फरवरी की आय से कितना प्रतिशत अधिक है, यानी जनवरी का आय पचहत्तर है, अड़तालीस से कितना अधिक है, तो पहले अंतर निकाल लेंगे, सत्ताईस आ जाएगा अंतर, किसके तुलना में, अड़तालीस के तुलना में, अड़तालीस से सत्ताईस अधिक है, तो अड़तालीस को नीचे लिखेंगे गुना सौ, यानी नौ से सॉरी नौ से नहीं तीन से कटेगा नौ बार में, तीन से सोलह बार में, चार से चार बार में, चार से पच्चीस बार में, यानी पच्चीस को नौ से गुना करेंगे दो सौ पच्चीस बट्टा चार, यानी छप्पन पूर्णांक एक बट्टा चार प्रतिशत, छप्पन पूर्णांक एक बट्टा चार प्रतिशत अधिक है, यानी इसका जो आंसर होगा छप्पन पूर्णांक एक बट्टा चार राइट आंसर होगा। बाकी ये सवाल 56 नंबर सवाल खुद से प्रैक्टिस कर लेना है। अब हम लोग नेक्स्ट सवाल की ओर बढ़ते हैं। अब हम लोग आय और व्यय से संबंधित जो सवाल होता है उस सवाल पे चर्चा करेंगे। तो उससे पहले एक चीज़ ध्यान देंगे, अगर हम लोग आय में से हम व्यय को घटा देते हैं तो क्या चीज़ प्राप्त होता है हम लोग को? बचत प्राप्त होता है। ठीक है, ये फार्मूला तो सबको पता होगा कि अगर हम आय में से व्यय को घटा देंगे तो क्या चीज़ प्राप्त होगा? बचत होगा। जैसे सौ रुपये का आय है, अगर हम अस्सी रुपया व्यय करते हैं तो बचत कितना कर रहे हैं? बीस रुपये का बचत कर रहे हैं। ठीक है, तो इस इस चीज़ को ध्यान में रखेंगे और इसी चीज़ पे सवाल हम लोग बनाएंगे। जैसे इसमें बोला जा रहा है अनिल अपनी आय का पचहत्तर परसेंट खर्च करता है। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले अगर इस तरह टाइप का Percentage का सवाल जब भी आए तो हम कोशिश करेंगे सौ लेने का, यानी सौ मानने का कोशिश करेंगे। आय को अगर हम सौ मानेंगे तो अगर पचहत्तर परसेंट खर्च करता है तो खर्च कितना हो जाएगा, सौ का पचहत्तर परसेंट कितना हो जाएगा, पचहत्तर। यानी सौ की तुलना में कोई भी चीज़ ईजी वे में निकल जाता है। जैसे अगर हम अस्सी अस्सी रुपये आय मानते हैं तो पचहत्तर परसेंट फिर इसका निकालना पड़ता है, कैलकुलेशन करना पड़ता है इतना। लेकिन अगर हम आय को सौ रुपया मानेंगे तो खर्च पचहत्तर परसेंट हो रहा है, तो सौ पे सौ का पचहत्तर परसेंट पचहत्तर रुपया ही होता है, तो इसका मतलब खर्च पचहत्तर रुपया हो रहा है, तो उसका बचत कितना हो जाएगा? अगर सौ रुपया आय में से अगर पचहत्तर रुपया खर्च कर रहा है तो पच्चीस रुपया बचा रहा है। अब क्या चीज़ बोला है, उसकी आय में पच्चीस परसेंट की वृद्धि हो जाए। अगर आय पहले सौ था, अगर पच्चीस परसेंट का वृद्धि होगा तो अब उसका आय एक सौ पच्चीस हो जाएगा। और अपने बचत को बीस परसेंट बढ़ा लें, यानी बचत पहले पच्चीस था, अगर वो बीस परसेंट से बढ़ाएगा तो एक सौ बीस परसेंट हो जाएगा। और एक सौ बीस परसेंट का शॉर्ट फॉर्म क्या बोले थे, छः बट्टा पाँच, तो छः बट्टा पाँच यूज करेंगे। और ये पाँच से पाँच बार में छः पंचे तीस, यानी जो उसका बचत होगा वो तीस रुपया हो जाएगा। इस तरीके से भी सोच सकते थे। दूसरा ये चीज़ सोच सकते थे, जैसे अगर बचत में कितना से बढ़ा रहता है, बचत में बीस परसेंट से बढ़ा देता है, यानी पच्चीस का बीस परसेंट निकालने के लिए हमें बीस परसेंट का शॉर्ट फॉर्म एक बट्टा पाँच होता है ना, एक पच्चीस का बीस परसेंट कितना होता है, एक बट्टा पाँच निकालें तो पाँच रुपया, यानी अगर पाँच रुपया बढ़ा तो इसका मतलब बचत तीस रुपया हो जाएगा। इस तरीके से भी निकाल सकते थे। जब एक सौ पच्चीस रुपया उसका आय है और तीस रुपया बचत कर रहा है तो इसका मतलब व्यय कितना हो जाएगा, इस दोनों का, इस दोनों को घटा देंगे तो इसका मतलब जो व्यय होगा वो पंचानवे रुपये व्यय होगा। ठीक है, तो खर्च, जैसे अगर खर्च निकालना रहेगा तो क्या होगा, खर्च बराबर क्या होगा, आय माइनस बचत, आय माइनस बचत। तो यहाँ पे खर्च निकालना था तो आय में से हम बचत को घटा देंगे तो खर्च आ जाएगा। तो उसका मतलब अब उसका खर्च कितना हो रहा है, पंचानवे रुपया हो रहा है। ठीक है, तो इसमें क्या चीज़ सवाल पूछा जा रहा है, कि तो इस प्रकार नया खर्च पुराने खर्च से कितना प्रतिशत ज़्यादा होगा, यानी नया खर्च अब पंचानवे हो गया, अब पुराना खर्च था पचहत्तर, तो कितना प्रतिशत ज़्यादा होगा, यानी प्रतिशत वृद्धि कितना का हुआ, यानी बीस रुपया बढ़ा, किससे, पचहत्तर से बीस रुपया बढ़ गया ना, पचहत्तर से बीस रुपया बढ़ के पंचानवे रुपया हुआ, यानी पचहत्तर के तुलना में बीस रुपया बढ़ा, यानी गुने सौ, यानी अगर हम पच्चीस से काटेंगे तो ये तीन बार में, पच्चीस से काटेंगे तो चार बार में, यानी अस्सी बट्टा तीन, यानी छब्बीस पूर्णांक दो बट्टा तीन प्रतिशत, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, एक सवाल और इस पर प्रैक्टिस कर लेते हैं ताकि इससे ये सवाल इजी वे में समझ जाए। जिसे जाए अपनी आय का साठ परसेंट खर्च करता है, यानी अगर आय को अगर हम लोग सौ मानते हैं तो उसका खर्च कितना हो रहा है, साठ, उसका खर्च साठ हो रहा है, तो उसका बचत कितना होगा, ये तीनों चीज़ लिख लेंगे, आय व्यय बचत अगर निकालेंगे, क्योंकि हमें इसमें इस सवाल को बनाने में हमें तीनों चीज़ का जरूरत पड़ेगा, आय का भी, खर्च का भी और बचत का भी। अगर सौ रुपया आय है और साठ रुपया खर्च कर रहा है, साठ पर सौ का साठ परसेंट साठ ही होता है, तो कितना का बचत करेगा, चालीस रुपया बचत करेगा। अब उसके आय में तीस परसेंट का वृद्धि हुआ, यानी सौ में अगर तीस परसेंट का वृद्धि हो रहा है तो हम डायरेक्ट एक सौ तीस करेंगे, सौ में अगर तीस परसेंट की वृद्धि हुआ तो डायरेक्ट एक सौ तीस हो जाएगा। और अपने बचत को पंद्रह परसेंट से बढ़ा देता है, यानी पहले बचत चालीस था, अगर पंद्रह परसेंट बढ़ाएगा इसका मतलब चालीस का पंद्रह परसेंट कितना होता है, यानी बीस चालीस बीस पंचे सौ, तीन पंचे पंद्रह, यानी छः रुपया होता है। यानी चालीस का पंद्रह परसेंट अगर छः रुपया होता है, अगर हम बचत में छः रुपये का वृद्धि करेंगे तो ये छियालीस रुपया हो जाएगा। या फिर आप डायरेक्ट ऐसे भी निकाल सकते थे, बचत चालीस है, अगर हम पंद्रह परसेंट का वृद्धि करेंगे तो ये एक सौ पंद्रह परसेंट हो जाएगा। तो पाँच से ये तेईस बार में, पाँच से बीस बार में, और बीस से दो बार में, तेईस दूना छियालीस, यानी तो भी डायरेक्ट छियालीस आ जाता। अब क्या हुआ कि एक सौ तीस रुपये उसका आय हो गया, छियालीस रुपये उसका बचत है, तो खर्च कितना होगा, हम इसको दोनों घटा देंगे, ये दोनों घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, चौरासी रुपये अब खर्च हो रहा है। तो क्या चीज़ पूछ रहा है, नया खर्च पुराने खर्च से कितना प्रतिशत अधिक है, तो नया खर्च चौरासी है, पुराना खर्च साठ है, तो कितना अधिक हो रहा है, चौबीस रुपये अधिक हो रहा है। किसके तुलना में, साठ के तुलना में, गुना सौ, यानी बारह से अगर काटेंगे तो दो बार में, बारह से पाँच बार में, पाँच से बीस बार में, यानी बीस दूना चालीस प्रतिशत अधिक हो रहा है, यानी इसका जो आंसर होगा वो चालीस प्रतिशत हो जाएगा। अब बाकी दो सवाल खुद से प्रैक्टिस कर लेना ये दोनों सवाल को, और आंसर भी है आपका, और बना के देखिए क्या आपका ये आंसर मैच कर रहा है या नहीं कर रहा है। अगर मैच नहीं कर रहा है तो फिर से एक बार वीडियो देखेंगे और फिर से इसको, इस सवाल को बना लेंगे।
अब नेक्स्ट सवाल देखते हैं। अभी हम लोग आय व्यय पे आधारित सवाल पढ़े थे, इस पे आधारित कुछ और सवाल है उसको पहले देख लेते हैं, उसके बाद इस सब सवाल को देखेंगे। जैसे इसमें क्या है, सौरभ अपने मासिक आय का 20% बचत करता है। तो सेम उसी तरीके से क्या करेंगे, सबसे पहले आय मान लेंगे, उसके बाद ये व्यय और ये बचत। ठीक है, अगर उसका आय सौ रुपया था तो बीस परसेंट अगर बचत कर रहा है तो इसका मतलब उसका बचत बीस रुपया हो जाएगा। तो व्यय कितना करेगा, अस्सी रुपया व्यय करेगा वो, सौ में से बीस जाएगा तो अस्सी रुपया व्यय करेगा। यानी अगर सौ रुपया आय है और बीस परसेंट बचत कर रहा है तो इसका मतलब बीस रुपया अगर बचत कर रहा है तो अस्सी रुपया इसका मतलब खर्च कर रहा है। अब क्या चीज़ बोला, एक वर्ष के पश्चात उसकी आय में दस परसेंट का कमी हो जाता है। यानी अगर आय सौ रुपया था, अगर इसमें दस परसेंट का कमी होता है तो ये नब्बे रुपया हो जाएगा, क्योंकि सौ में जो भी कमी होगा वो डायरेक्ट कैलकुलेट हो जाता है। ठीक है, उसके बावजूद भी वो पहले जितना ही बचत कर रहा है, यानी जब उसका नब्बे रुपया आय हुआ तो पर भी वो बीस रुपया ही बचत कर रहा है। ठीक है, तो इसका मतलब वो कितना व्यय कर रहा होगा, अब सत्तर रुपया व्यय कर रहा है, नब्बे में से बीस गया सत्तर, यानी अब वो सत्तर रुपया व्यय कर रहा होगा। तो क्या चीज़ पूछ रहा है इसमें कि अपने खर्च को कितना प्रतिशत का कमी किया, यानी पहले उसका खर्च यानी उसका व्यय अस्सी रुपया था, बाद में उसका खर्च सत्तर रुपया हुआ, यानी का मतलब जो प्रतिशत कमी आया वो कितना का आया, पहले अंतर निकालेंगे, अस्सी और सत्तर का अंतर दस, यानी दस का कमी आया। किसके तुलना में दस का कमी आया, अस्सी के तुलना में दस का कमी आया, यानी अस्सी से दस कम हुआ ना, तो यानी अस्सी को नीचे जिसके तुल जिससे हम लोग तुलना करेंगे उसको नीचे लिखेंगे, यानी गुने सौ, यानी एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, चार से दो बार में, चार से ये पच्चीस बार में, पच्चीस बटा दो, यानी साढ़े बारह प्रतिशत का कमी आया, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। अब इस टाइप का सवाल अब जब भी आएगा तो हम लोग इसी तरीके से सौ मान के उस सवाल को सॉल्व कर लेंगे, बहुत ईजी वे में सवाल बन जाएगा। जैसे एक सवाल और लेते हैं, सौरभ अपने मासिक आय का 25% बचत करता है, यानी उसका सबसे पहले हम लिख लेंगे आय, व्यय और बचत। अगर सौ रुपया उसका आय है और 25% अगर बचत करता है, इसका मतलब पच्चीस रुपया बचत कर रहा है, तो पचहत्तर रुपया वो खर्च करेगा, सौ में से पच्चीस घटाएंगे तो पचहत्तर। अब क्या बोला, उसकी आय में दस परसेंट कमी हो गया, यानी अब उसका आय नब्बे रुपया हो गया और इसके बावजूद वो पहले जितना ही बचत करता है, यानी बचत भी अब उसका पच्चीस का पच्चीस ही है। तो व्यय कितना कर रहा है अब, अब कितना का व्यय कर रहा है, पैंसठ रुपया व्यय कर रहा है। तो क्या चीज़ बोला, खर्च में कितने प्रतिशत की कमी आया, यानी प्रतिशत कमी निकालने के लिए कितना का कमी आया, पहले व्यय पचहत्तर था खर्च और बाद में खर्च पैंसठ रुपया हो गया, यानी दस का कमी हुआ, किसके तुलना में, पचहत्तर में गुना सौ, यानी पच्चीस से तीन बार में, पच्चीस से चार बार में, यानी चालीस बट्टा तीन, सौ तेरह पूर्णांक एक बट्टा तीन प्रतिशत का कमी आया। इसका जो आंसर होगा तेरह पूर्णांक एक बट्टा तीन हो जाएगा।
अब इसी टाइप से ये दो सवाल है, इस दोनों सवाल को खुद से प्रैक्टिस करके आंसर मैच कर लेना है, ठीक है। अब हम लोग नेक्स्ट टाइप के सवाल की ओर बढ़ते हैं। इसमें क्या है, ये जो सवाल, अजय अपने दो पुत्र राम और श्याम को अपनी मासिक आय का चार परसेंट उसके जेब खर्च के लिए देता है। उन दोनों पुत्रों को मिलने वाली राशि का साठ परसेंट बड़े लड़के राम को मिलता है और राम अपने भाग का सत्तर परसेंट व्यय कर देता है और सत्ताईस रुपये मासिक बचत करता है। देखिए इस सवाल को अगर गौर से देखेगा तो जो उसके पिता का आय होगा उसका चार परसेंट राम को मिला और इस चार परसेंट में से साठ परसेंट बड़ा लड़का को मिला और ये साठ परसेंट में से सत्तर परसेंट खर्च करके और सत्ताईस रुपये बचा रहा है। यानी जो Percentage निकाल रहा है उस जो Percentage आएगा उसी Percentage पे हमें आगे काम करना है। तो इस सब टाइप का सवाल जब भी आए तो हम क्या करेंगे, उसके पिता का जो आय है उसको हम लोग एक्स मान लेंगे। पिता का आय को हम लोग क्या मान लेंगे, एक्स मान लेंगे, ठीक है। इस सवाल ज़्यादा लंबा नहीं, ये बहुत ही ईजी वे में बन जाएगा। जैसे एक्स रुपये उसका आय है, अगर चार परसेंट जेब खर्च के लिए अपने बेटा को देता है तो इसका मतलब एक्स का चार परसेंट वो बेटा को मिल गया, यानी इतना रुपया बेटा को मिलेगा, राम और श्याम को मिलेगा। अब इस चार परसेंट में से यानी उन दोनों पुत्रों को मिलने वाली राशि का साठ परसेंट बड़ा लड़का राम को मिलता है, यानी ये जो चार परसेंट बचा इसका साठ परसेंट जो भाग होगा वो किसको मिल रहा है, राम को मिल रहा है। यानी ये जो भाग है वो किसको मिल रहा है, राम को मिल रहा है। साठ परसेंट जो है वो राम को मिल रहा है। अब राम क्या करता है, अपने भाग का सत्तर परसेंट व्यय कर देता है और सत्ताईस रुपया बचत करता है, ठीक है। देखिए राम को इतना राशि मिल रहा है, अब इस राशि में से राम अगर सत्तर परसेंट व्यय करता है, यानी टोटल हंड्रेड परसेंट होता है कोई भी चीज़, अगर वो सत्तर परसेंट व्यय कर रहा है तो इसका मतलब तीस रुपया वो बचत कर रहा है, तीस परसेंट बचत कर रहा है। अगर सत्तर परसेंट व्यय कर रहा है तो तीस परसेंट बचत कर रहा है। तो अगर हम इसका तीस परसेंट निकालेंगे, राम के आय का तीस परसेंट, तो ये क्या आ जाएगा, बचत आ जाएगा। और बचत कितना रुपया का हो रहा है, सत्ताईस रुपया का, यानी बराबर सत्ताईस कर देंगे डायरेक्ट, ठीक है। अगर यहाँ पे सत्ताईस रुपया व्यय आता है, व्यय, तब हम सत्तर परसेंट ही निकालते हैं, क्योंकि व्यय को व्यय के बराबर करेंगे, बचत को बचत के बराबर करेंगे। यानी ये तीस परसेंट अगर हम निकालें तो इसका मतलब हम बचत निकाल रहे हैं, सत्तर परसेंट खर्च कर रहे हैं तो तीस परसेंट बचत कर रहे हैं, यानी ये जो बचत होगा वो किसके बराबर है, सत्ताईस रुपया बचत के बराबर है। यानी यहाँ से हम कैलकुलेशन करके एक्स का मान निकाल सकते हैं। यानी ये दो जीरो से एक और दो जीरो कैंसिल, यानी तीन से ये नौ बार में कट जाएगा, तीन से दो बार में और तीन से ये तीन बार में, फिर ये चार से पच्चीस बार में और दो से पचास बार में, यानी पच्चीस पंच एक सौ पच्चीस और तीन से गुना करेंगे तो छः सौ पच्चीस, एक मिनट नहीं, पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस और एक सौ पच्चीस को अगर हम तीन से गुना करेंगे तो सैंतीस सौ पचास, यानी इसका जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा।
तो इसका जो आंसर होगा सैंतीस सौ पचास, ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर होगा। अब नेक्स्ट सवाल, एक मिनट रुक जाना। नेक्स्ट सवाल, विजय अपने दो पुत्र राम और श्याम को अपनी मासिक आय का दस परसेंट उसके जेब खर्च के लिए देता है। उस दस परसेंट में से अस्सी परसेंट बड़ा लड़का को मिलता है और राम क्या करता है, उस अस्सी परसेंट में से साठ परसेंट व्यय कर देता है। यानी इसका जो उसके पिता का आय था, विजय का जो आय था, उसका दस परसेंट राम को मिला और इस दस का अस्सी परसेंट ये बड़ा लड़का को मिला और इस दस का साठ परसेंट खर्च किया है। तो इस स्थिति में हम क्या करेंगे, जो टोटल विजय का जो आय होगा उसको हम लोग एक्स मान लेंगे। विजय का जो आय होगा उसको एक्स मान लेंगे। अगर एक्स का दस परसेंट अपने पुत्र को दिया, एक्स का अगर दस परसेंट दो पुत्र राम और श्याम को दिया, तो इसका मतलब दस परसेंट वो पुत्र को डिस्ट्रीब्यूट, यानी इतना राशि पुत्र को दे दिया। अब इस दस परसेंट में से दोनों पुत्रों को मिलने वाली राशि में से अस्सी परसेंट बड़ा लड़का राम को मिला, यानी अगर इतना में से अस्सी परसेंट बड़ा लड़का राम को मिला तो यानी इसका अस्सी परसेंट जो निकलेगा वो राम का आय हो जाएगा, यानी ये भाग राम को मिला, यहाँ से यहाँ तक भाग का भाग जो है राम को मिला। अब राम क्या करता है, वो साठ परसेंट व्यय कर देता है, यानी इतना भाग का अगर साठ परसेंट व्यय करता है और यहाँ पे छियानवे रुपया जो दिया है वो बचत दिया गया है, तो हम यहाँ साठ परसेंट नहीं निकाल के चालीस परसेंट निकाल लेंगे। तो चालीस परसेंट निकालेंगे तो क्या आ जाएगा, व्यय साठ परसेंट व्यय है तो चालीस परसेंट बचत हो जाएगा, और ये बचत किसके बराबर है, छियानवे रुपये के बराबर है। तो यहाँ से हम लोग कैलकुलेशन करके एक्स का वैल्यू निकाल सकते हैं, यानी ये डबल जीरो से, यानी बीस से काटेंगे तो दो बार में, बीस से पाँच बार में दो बट्टा पाँच, बीस से चार बार में, बीस से पाँच बार में, और एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, और चार दूना आठ, और ये बारह अट्ठे छियानवे, ये बारह पंचे साठ, छः पंचे तीस, तीन सौ, और ये दस, यानी एक्स इजकल टू कितना हो जाएगा, तीन हज़ार, यानी इसका जो राइट आंसर होगा वो तीन हज़ार हो जाएगा। ठीक है, अब बाकी ये दो सवाल खुद से प्रैक्टिस कर लेना है। अब हम लोग कुछ इफेक्टिव जो फार्मूला होता है उस पर डिस्कस करेंगे। सबसे उससे पहले ये जो दो सवाल है वो खुद से प्रैक्टिस कर लेना है। अब जैसे इस तरह का सवाल देखते हैं, राजन अपनी मासिक आय का पचास परसेंट खाने पे खर्च करता है और पच्चीस परसेंट वस्त्र पर खर्च करता है और पंद्रह सौ रुपये शिक्षा पे खर्च करे और शेष पूंजी जमा करे। यदि शिक्षा पे खर्च की गई पूंजी खाने और वस्त्र पर खर्च की गई पूंजी का दस परसेंट हो तो राजन का प्रति माह कितने रुपये जमा करता है। देखिए, इस सवाल को बनाने से पहले हम लोग क्या करते हैं, टोटल Percentage जो होता है अपने आप में वो सौ परसेंट होता है। तो ये सौ परसेंट में हम क्या करते हैं, सबको पहले अलग अलग डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं। पचास परसेंट खाना पे खर्च करता है, यानी खाना पे उसका कितना हो जाएगा पचास परसेंट।
और पच्चीस परसेंट वस्त्र पे खर्च करता है, यानी वस्त्र पे कितना हो जाएगा पच्चीस परसेंट, ठीक है। और पंद्रह सौ रुपये शिक्षा पे खर्च करता है। तो अभी ये शिक्षा Percentage में नहीं है तो इसीलिए इसको अभी हम लोग इग्नोर कर देंगे, इस इस चीज़ को अभी हम लोग हाइड हिडन रखेंगे, ठीक है। पंद्रह सौ रुपये शिक्षा पे खर्च करता है, इस रुपये को हिडन रखेंगे क्योंकि अभी हम लोग सिर्फ Percentage का बात कर रहे हैं, यानी अभी हम लोग सिर्फ Percentage का बात कर रहे हैं। अगर शिक्षा पे Percentage दिया रहता तब हम लोग यहाँ पे लिख सकते थे, लेकिन यहाँ पे शिक्षा पे Percentage नहीं दिया है तो इसको अभी हम लोग रहने देंगे। पंद्रह सौ रुपये शिक्षा पे खर्च करें और शेष पूंजी जमा करें, ठीक है। और शिक्षा पे जो खर्च है वो खाने और वस्त्र का दस परसेंट है, खाना पे पचास था और वस्त्र पे पच्चीस था, यानी टोटल मिला के पचहत्तर का दस परसेंट शिक्षा पे अगर खर्च कर रहा है तो इसका मतलब साढ़े सात परसेंट शिक्षा पे खर्च कर रहा है। पचहत्तर का दस परसेंट अगर शिक्षा पे खर्च कर रहा है तो साढ़े सात परसेंट शिक्षा पे खर्च कर रहा है। अब यहाँ पे जब खाना पे पचास, वस्त्र पे पच्चीस और शिक्षा पे सेवन पॉइंट फाइव परसेंट खर्च कर रहा है तो बचत उसका कितना हो जाएगा? शेष पूंजी जमा करता है ना, तो जमा पूंजी कितना हो जाएगा, कितना प्रतिशत हो जाएगा? पचास, पच्चीस, पचहत्तर प्लस साढ़े सात, यानी साढ़े बिरासी परसेंट तो खर्च कर दिया। ये हंड्रेड परसेंट में साढ़े बिरासी परसेंट अगर खर्च हो गया तो इसका मतलब साढ़े सत्रह परसेंट जो बचा वो जमा हो जाएगा, साढ़े सत्रह परसेंट, ठीक है। अब जब Percentage में डिस्ट्रीब्यूट हो गया तो ये सवाल अब बहुत ही ईजी वे में बन जाएगा। अब देखते हैं, पंद्रह सौ रुपया शिक्षा पे खर्च दिया गया ना, तो शिक्षा पे Percentage में कितना है? साढ़े सात, और ये साढ़े सात परसेंट का जो वैल्यू दिया गया है वो कितना दिया गया? पंद्रह सौ दिया गया है। तो एक परसेंट का वैल्यू कितना हो जाएगा? साढ़े सॉरी पंद्रह सौ बट्टा साढ़े सात। अगर हम ये दशमलव घटाएं तो एक जीरो यहाँ जाएगा, पचहत्तर दूना डेढ़ सौ, फिर ये दो सौ आ जाएगा, यानी एक परसेंट का वैल्यू दो सौ। तो क्या चीज़ पूछा है, राजन प्रतिमाह कितने रुपये जमा करता है। अगर राजन का वेतन पूछता तब हम हंड्रेड परसेंट का वैल्यू निकालते हैं, खाना पे खर्च पूछता तो हम पचास परसेंट का वैल्यू निकालते हैं, वस्त्र पे पूछता तो हम पच्चीस परसेंट का वैल्यू निकालते हैं, शिक्षा पे तो नहीं पूछ सकता था क्योंकि शिक्षा पे तो पंद्रह सौ दिया गया है। तो यहाँ पे जमा पूछा है तो जमा साढ़े सत्रह हो रहा है, तो ये साढ़े सत्रह परसेंट का जो वैल्यू होगा वो कितना हो जाएगा, दो सौ गुने साढ़े सत्रह, यानी सत्रह दूना चौंतीस एक पैंतीस, यानी पैंतीस सौ, यानी इसका जमा राशि हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। एक सवाल और हम देखते हैं इस टाइप का, उसके बाद हमें ये पूरा अच्छे से क्लियर हो जाएगा। जिस इसमें देखें, राजन अपने मासिक आय का चालीस परसेंट खाने पे खर्च करता है और तीस परसेंट वस्त्र पे खर्च करता है और बयालीस सौ रुपये शिक्षा पे खर्च करता है और शेष पूंजी जमा करता है। सेम उसी तरीके से हम लोग बात करेंगे। खाना पे कितना हो रहा है, चालीस परसेंट, चालीस परसेंट खाना पे खर्च कर रहा है और वस्त्र पे कितना खर्च कर रहा है, तीस परसेंट, वस्त्र पे तीस परसेंट खर्च कर रहा है और बयालीस सौ रुपया शिक्षा पे खर्च कर रहा है। तो ये रुपया वाली चीज़ को अभी हम लोग हिडन ही रखेंगे, अभी हम केवल Percentage का बात कर रहे हैं। और शेष पूंजी जमा करते हैं, यानी शिक्षा बच गया, अब अब दो चीज़ और बच, दो चीज़ और पे खर्च कर रहा है, एक शिक्षा और एक जमा राशि कर रहा है कुछ, ठीक है। यदि शिक्षा पे खर्च पूंजी, शिक्षा पर खर्च की गई पूंजी खाने और वस्त्र का बीस परसेंट, खाना पे चालीस, वस्त्र पे तीस, यानी सत्तर परसेंट खाना वस्त्र पे हो रहा है, इसका बीस परसेंट वो शिक्षा पे खर्च कर रहा है, तो सत्तर का बीस परसेंट कितना होता है, चौदह परसेंट, यानी चौदह परसेंट जो है वो शिक्षा पे खर्च कर रहा है। यानी अगर चौदह परसेंट शिक्षा पे खर्च कर रहा है तो टोटल कितना खर्च हो रहा है, चालीस परसेंट यहाँ पे, तीस सत्तर प्लस चौदह, चौरासी परसेंट खर्च हो रहा है, तो सोलह परसेंट जो बच जाएगा वो जमा करेगा, शेष राशि को जमा करेगा, शेष सोलह परसेंट बच रहा है उसको जमा करेगा। अब जब Percentage डिस्ट्रीब्यूट हो गया, अब ये सवाल इजी वे में बन जाएगा, यानी शिक्षा पे जो खर्च है वो बयालीस सौ रुपया दिया गया है, यानी Percentage में शिक्षा पे चौदह परसेंट है और ये चौदह परसेंट का जो वैल्यू दिया गया है वो कितना दिया गया है, बयालीस सौ, तो एक परसेंट का वैल्यू कितना हो जाएगा, तीन सौ, चौदह तिया बयालीस, बयालीस सौ बत्ता अगर चौदह करेंगे तो तीन सौ हो जाएगा। तो क्या चीज़ बोला, प्रतिमाह कितने रुपये जमा करता है ना, तो जमा सोलह परसेंट कर रहा है, तो ये सोलह परसेंट का वैल्यू कितना हो जाएगा, सोलह तिया अड़तालीस सौ, यानी इस सवाल का जो आंसर होगा वो अड़तालीस सौ हो जाएगा। और बाकी जो दो सवाल हैं इस टाइप का वो खुद से प्रैक्टिस कर लेना है, यानी ये दो दो सवाल है सेवेंटी वन और सेवेंटी टू, ये सवाल खुद से प्रैक्टिस करके और आंसर मैच कर लेना है, ठीक है। अब हम लोग कुछ और अदर सवाल पे आते हैं, जैसे ये सवाल, तीन व्यक्ति ए बी सी की कुल आय तीस हज़ार रुपया दिया गया है, यदि वो अपनी आय का साठ परसेंट, नब्बे परसेंट और अस्सी परसेंट खर्च करते हैं और उसके बचत का जो अनुपात है वो आठ तीन पाँच है, तो सी की आय ज्ञात करें। ये सवाल हम लोग रेशियो एंड प्रोपोर्शन चैप्टर में भी देख चुके थे और इसको फिर से एक बार इसमें भी देख लेते हैं हम लोग। जैसे तीन व्यक्ति ए बी सी है और ये ए बी सी का जो कुल आय है A plus B plus C वो कितना दिया गया है, वो तीस हज़ार दिया गया है, ठीक है। अब वो अपनी आय का साठ परसेंट, नब्बे परसेंट और अस्सी परसेंट खर्च करता है, यानी ए साठ परसेंट खर्च करता है, बी नब्बे परसेंट खर्च करता है और सी अस्सी परसेंट खर्च कर रहा है। और ये जो दिया गया अनुपात वो बचत का अनुपात दिया गया है, तो हम क्या करते हैं सबका अलग अलग बचत निकाल लेते हैं। जैसे अगर हम ए का बात करें, ए अगर साठ परसेंट खर्च करता है तो चालीस परसेंट बचत करेगा, और ए का बचत का जो अनुपात है वो कितना दिया गया, आठ दिया गया। ए का बचत अनुपात में आठ है, यानी बीस से दो बार में, बीस से पाँच बार में, और ये दो से चार बार में, यानी ए का जो इनकम होगा वो बीस रुपये होगा।
अनुपात में ये बीस रुपया होगा। जैसे कहने का मतलब ए का आय ए रुपया मान लिए, तो अगर ए का आय ए रुपया है, अगर वो साठ परसेंट खर्च कर रहा है तो चालीस परसेंट बचत कर रहा है, और बचत किसके बराबर है, आठ के बराबर है। यहाँ से ए का आय बीस रुपया आ गया। अगर हम बी का बात करें, बी अगर नब्बे परसेंट खर्च कर रहा है तो दस परसेंट बचत करेगा। बी का आय हम बी रुपया मान लिया और वो नब्बे परसेंट अगर खर्च कर रहा है तो दस परसेंट बचत करेगा, और उसका जो बचत दिया गया वो तीन रुपया दिया गया है, तो यहाँ से जीरो से जीरो कर गया, यानी बी का जो आय आएगा वो तीस रुपया आ जाएगा, यानी ये दस उधर मल्टीप्लाई होगा। अब सी का बात करें, यानी सी अस्सी परसेंट खर्च करता है, अगर सी अस्सी परसेंट खर्च करता है इसका मतलब बीस परसेंट बचत कर रहा है, और इसका जो बचत दिया गया वो कितना दिया गया, पाँच दिया गया है, यानी बीस से कितना बार में, पाँच बार में, यानी सी का जो आय होगा वो कितना हो जाएगा, पच्चीस रुपये हो जाएगा। अब ए बी सी के जो आय का अनुपात आ गया वो कितना आ गया, बीस अनुपात तीस अनुपात पच्चीस आ गया, बीस अनुपात तीस अनुपात पच्चीस, क्योंकि ये जो आएगा वो अनुपात में ही आएगा, क्योंकि जब बचत अनुपात में दिया गया है तो जो इनकम आएगा वो भी अनुपात में ही आएगा। अगर हम पाँच से काटेंगे तो ये चार बार में, पाँच से ये छः बार में, पाँच से ये पाँच बार में, यानी चार छः पाँच उसके आय का अनुपात आ गया। टोटल आय कितना दिया गया, तीस हज़ार, यानी अनुपात में टोटल आय कितना हो रहा है, छः चार दस पाँच पंद्रह, टोटल आय अनुपात में पंद्रह और पंद्रह का वैल्यू कितना दिया गया, तीस हज़ार, तो एक का वैल्यू कितना हो जाएगा, दो हज़ार, एक का वैल्यू दो हज़ार, तो किसका पूछा, सी का आय, सी का आय कितना है अनुपात में पाँच, तो पाँच का वैल्यू कितना हो जाएगा, पंद्रह दस हज़ार। यानी इस सवाल का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब जैसे उसी टाइप से ये सवाल देखते हैं, इस टाइप को अगर इस सवाल को देख लेंगे तो हमें ये पूरा कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर हो जाएगा। जैसे अगर तीन व्यक्ति ए बी सी की कुल आय वो अठारह हज़ार छः सौ दिया गया, यानी A plus B plus C का जो कुल आय है वो कितना दिया गया, अठारह हज़ार छः सौ दिया गया है। यदि वो अपनी आय का पचहत्तर परसेंट, अस्सी परसेंट, नब्बे परसेंट खर्च करते हैं और उसके बचत का अनुपात तीन दो चार है, यानी ये जो है बचत का अनुपात है, तो हम Percentage से भी क्या निकाल लेते हैं, बचत निकाल लेते हैं। यानी ए का इनकम ए रुपया है, अगर वो पचहत्तर परसेंट खर्च कर रहा है तो इसका मतलब पच्चीस परसेंट बचत कर रहा है, और उसका बचत कितना दिया गया है, तीन रुपया दिया गया है, यानी पच्चीस से ये चार बार में कटेगा, तो यानी ए बराबर कितना हो जाएगा, चार तिया बारह, ये चार उधर मल्टीप्लाई होगा तो यानी ए का इनकम अनुपात में बारह आ गया। उसी तरह बी का निकाल लेंगे, बी अगर अस्सी परसेंट खर्च कर रहा है तो बीस परसेंट बचा रहा है, और वो बचत कितना दिया गया है, दो दिया गया है, तो यानी बीस से ये पाँच बार में, तो बी बराबर कितना हो जाएगा, पाँच नौ दस रुपया। उसी तरह अगर सी नब्बे परसेंट खर्च कर रहा है तो इसका मतलब दस परसेंट बचा रहा है, और उसका जो बचत दिया वो कितना दिया गया, चार रुपया दिया गया है, तो यानी एक जीरो से एक जीरो कटेगा, यानी सी का जो इनकम आएगा चालीस रुपया आ जाएगा। यानी ए बी सी के जो आय का अनुपात आएगा वो बारह अनुपात दस अनुपात चालीस हो जाएगा।
अगर दो से काटेंगे तो छः बार में, दो से पाँच बार में, दो से बीस बार में, यानी छः अनुपात पाँच अनुपात बीस उसके आय का अनुपात आ गया। और टोटल आय अनुपात में कितना हो रहा है, छः पाँच ग्यारह और बीस इकतीस, टोटल आय अनुपात में इकतीस, और वास्तव में टोटल आय कितने हज़ार, अठारह हज़ार छः सौ, यानी जब इकतीस का वैल्यू अठारह हज़ार छः सौ दिया गया है तो एक का वैल्यू कितना हो जाएगा, इकतीस को छः से गुना करेंगे छः सौ, ठीक है। जब एक का वैल्यू छः सौ तो सी का आय पूछ रहा है ना, तो सी का आय कितना हो जाएगा, सी का आय अनुपात में बीस है तो बीस का वैल्यू कितना हो जाएगा, छः दूना बारह हज़ार, यानी इस सवाल का जो आंसर होगा वो बारह हज़ार हो जाएगा। यानी यहाँ पे तीन हज़ार नहीं, इसका सवाल का आंसर बारह हज़ार इसका राइट आंसर होगा, यानी सी का जो है इनकम होगा वो बारह हज़ार हो जाएगा, ठीक है। बाकी जो दो सवाल हैं, बाकी जो एक सवाल बच गया इसको खुद से प्रैक्टिस कर लेना है, जिससे इसका जो कॉन्सेप्ट होगा वो अच्छे से क्लियर हो जाएगा। दो सवाल और हो गया इस टाइप का, ये दोनों भी खुद से प्रैक्टिस कर लेना है। तो आज का सेशन हम यहीं ख़त्म करते हैं और नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इफ़ेक्टिव फार्मूला पढ़ेंगे, यानी Percentage जो इफ़ेक्टिव का यूज होता है वो कब और कहाँ और कैसे यूज करेंगे, इस इफ़ेक्टिव के बारे में हम लोग नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे, क्योंकि इसको अभी पढ़ाएंगे तो लगभग पैंतालीस से पचास मिनट यानी ये वीडियो लंबा बन जाएगा, इसीलिए इस, इस इफ़ेक्टिव वाले फार्मूला को हम लोग नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। तो आज के लिए इतना ही, thank you, bye bye.